नमस्कार, जय हिंद दोस्तों this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. यहाँ पर तृतीय सेमेस्टर 2019 का आज का पेपर है। चतुर्थ प्रश्न पत्र यानी गणित का पूरा सॉल्व देखेंगे। सभी बहन भाइयों का जो पेपर है वो आशा करते हैं हम कि अच्छा गया होगा। हमारे जो पढ़ाए हुए लॉग से आए हैं, समुच्चय सिद्धांत से आए हैं, अनुपात से आए हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस जो है, एक क्वेश्चन आपका जो है चक्रवृद्धि जो है ब्याज से बना हुआ है। तो देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चंस गुणनखंड से बने हैं, कौन कौन से पाँच क्वेश्चन जो बहुविकल्पी हैं वो कौन कौन से आपके सही होंगे। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहले तो ये बता दीजिएगा कि पेपर आपका कैसा हुआ है, जिससे हमें खुशी मिल जाए कि हाँ GURUJI WORLD ने आपके लिए कुछ किया है और हमारे परिवार का कुछ ना कुछ लाभ हुआ है। देखिएगा, बहुत तय हो जाएगा कि आपका यहाँ पर कैसा पेपर गया है। ये वाला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन बहुविकल्पी, जिसका राइट ऑप्शन जो है तीसरा होगा। कैसे होगा? एक ही घात सात और गुणे में अगर ऊपर वाली संख्या है तो नीचे अगर आएगी तो नौ, यानी नीचे आती है तो प्लस में हो जाती है। अगर हम इसको काटेंगे तो हो जाएगा ए की पावर दो। अब जब ये ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ए की घात माइनस दो यहाँ पर आंसर हो जाएगा। कुल मिला के ए की घात माइनस दो इसका राइट आंसर होना चाहिए। ये वाला भी सूत्र ए माइनस बी एक ब्रैकेट में होता है और एक होता है A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर अगर देखे जाए, और नीचे तो हमारा पहले से ही है A square plus B square और प्लस जो है ए बी, ठीक है। इसको इसको काट देंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए माइनस बी। अगला क्वेश्चन जो है आपका सात बटे बीस का जो है परसेंटेज आपको भिन्न के रूप में लिखना है, तो यहाँ पर बीस पंचे सौ हो जाएगा, सात पना पैंतीस परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर बात करते हैं कि ए जो है यूनियन की बात नहीं है, यहाँ पर इंटरजेक्शन की बात है, यानी आ, कुछ ना कुछ कॉमन की बात कर रहा है। अगर ए और बी में से कोई कॉमन है तो यहाँ पर क्या होगा, तो राइट ऑप्शन छः हो जाएगा कि छः और छः यहाँ पर कॉमन है। एक वर्गा वर्ग मीटर में बहुत सारे लोगों ने क्या किया है दोस्तों, यहाँ पर एक हज़ार लगाया है। अब मैं बता देता हूँ क्योंकि इतना मनोवैज्ञानिक तरीके से मैं आपको जानता हूँ, आप अपने परिवार को जानता हूँ कि बहुत सारे लोगों ने एक हज़ार लगाया है। जितनी भी बहन है, जितने भी भाई हैं, कितने लोगों ने एक हज़ार लगाया है ज़रा मुझे बताएँ। लेकिन यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा थ्री, तीसरा। वाहक चेक क्या है? वाहक चेक वो होती है इस प्रकार की चेक जो स्वयं अपना धन किसी बैंक से निकाला जा सकता है, दूसरे बैंक में नहीं चल सकता है, यानी खुद के द्वारा, ठीक है ना। ये अपने आ, आपने जो है अच्छे ढंग से और लिखा होगा। खैर बात करते हैं सवाल की, तो सवाल ये है कि समकोण त्रिभुज में जो है चार सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर अगर बात करते हैं चार और छः की, तो दो दूनी चार, छः दूनी बारह सेंटीमीटर आ जाएगा आंसर इसका सातवें का। यहाँ पर नौ की बात करा है, समानुपात एक्स की बात करा है, बारह की बात करा है, छः की बात खूब पढ़ा है कि मध्य पद का गुणनफल और बाहरी पद का गुणनफल करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हो जाएगा बारह एक्स बराबर जो है एक सौ चौवालीस, और अगर बारह एक्स को काटेंगे तो बारह ही आ जाएगा आंसर, राइट आंसर, यानी बारह ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए लिखा है। इसके अगर गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर अगर गुणनखंड करेंगे तो दस एकम दस होता है, और इसके अलावा जो है यहाँ पर बनेगा कि इसको अगर सॉल्व करा जाए तो बनेंगे पाँच एक्स Minus two x minus ten. यहाँ पर अगर कॉमन लोगे तो यहाँ पर एक बन जाएगा एक्स प्लस पाँच और एक बन जाएगा एक्स माइनस जो है दो। तो ये आपके गुणनखंड अगर आए हैं तो बिल्कुल सही होंगे। यहाँ पर दसवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि छः मीटर लंबाई है, दो दशमलव पाँच मीटर ऊंचाई है, पंद्रह सेंटीमीटर मोटाई है, आयतन ज्ञात कीजिएगा तो इसका जो है राइट आंसर 225 जो है सेंटीमीटर क्यूब आया है, कुछ का मीटर भी आएगा 2.25 तो वो भी सही है। नौ सही चार बटे पाँच, ठीक है, यानी उनचास बटे पाँच में किस संख्या का गुणा करें, उनचास बटे पाँच में किस संख्या का गुणा करें कि हो जाए आपका बयालीस। तो अगर ये वाले पक्ष उधर जाएँगे तो यहाँ पर जब काटेंगे तो क्या आ जाएगा तीस बटे सात, और तीस बटे सात तो कह सकते हैं कि सात चौक अट्ठाईस, उनतीस, तीस बटे सात, यानी चार सही दो बटे सात जिनका आंसर है या फिर तीस बटे सात है वो सही है। GURUJI WORLD में अगर आप अभी तक बने हुए हैं तो यहाँ पर सभी को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपके हित में काम करता है। यूपी टेट और सी टेट की जब भी क्लास लगेंगी तो आपके हित में काम करेगा, वही पढ़ेंगे जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी होगा, चाहे सेमेस्टर की परीक्षा हो, चाहे यूपी टेट की परीक्षा हो, चाहे कोई भी हो, चाहे कोई भी नीति आयोग, नीति गठन, कोई शिक्षा नीति कुछ भी आए, कोई मतलब नहीं है, पढ़ाई करना है, कुछ नहीं करना है। एक हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दो सौ दस। पहले क्या करेंगे, पहले जो है हम ए बराबर इस फार्मूले से one plus are upon hundred जो है ये निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ से निकलेगा हमारा कुछ जो है बारह सौ इक्कीस करके करके निकलेगा, और फिर जो है चक्रवृद्धि ब्याज होता है मिश्रधन माइनस मूलधन, तो यहाँ पर जो है बारह सौ इक्कीस से एक हज़ार घटा देंगे तो हो जाएगा दो सौ दस, ठीक है ना। यहाँ पर एक ठोस घनाभ की लंबाई जो है इस तरीके में दी गई है, तो इसका आंसर जो है आपका हो जाएगा आठ दस बारह सेंटीमीटर अगर आपने किया है। लघु उत्तरी का प्रश्न है, यहाँ पर बता नहीं सकते, है ना। ये बहुत सिंपल था कि गुणनखंड कीजिएगा, लेकिन बहुत सारे लोगों का छूटा हुआ है। इसमें दो ब्रैकेट बनेंगे तो दोनों एक ब्रैकेट बनेगा, उसमें जो है दो कॉमन मिल जाएँगे। जैसे अगर कॉमन मिलता है एक्स स्क्वायर माइनस वन में क्या होता है common, x minus one x plus one, इसी तरीके से यहाँ पे भी जो है दो ब्रैकेट, एक ब्रैकेट बनेगा, इसमें जो है कॉमन मिल जाएगा। अगर आपका तेरह सेंटीमीटर वृत्त की वृत्त से क्वेश्चन आया है तो आपका ये आंसर सही है, क्योंकि ऐसा वृत्त बनता है, यहाँ पर जीवा होती है, यहाँ पर जो है ओ केंद्र होता है, और यहाँ पर अगर बारह है तो यहाँ पर पूरा अगर दस है तो ये वाला एक पाँच हो जाएगा, और बारह बारह एक सौ चौवालीस पैंतालीस जो पाइथागोरस प्रमेय है उसके अंतर्गत जो है रूट में एक सौ उनहत्तर आएगा, उसका आंसर तेरह हो जाएगा। कर्ण बराबर तेरह यानी त्रिज्या बराबर तेरह। एक से बीस तक की सम संख्याओं का समांतर माध्य जो है बताइए, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस, यानी कुल दस संख्याएँ निकलेंगी, और दस संख्याओं को जब हम जोड़ लेंगे तो हमारा ऊपर आ जाएगा एक सौ दस बटे दस संख्या है, यानी सभी संख्याओं का योग प्लस जो है संख्याओं का जो कितनी संख्याएँ हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से काटेंगे तो इसका आंसर आंसर हो जाएगा दस। लघुगणक में एक आंसर हो जाएगा लॉग तेरह, एक सौ उनहत्तर का मान जो है दो हो जाएगा, और एक आपका ये आंसर हो जाएगा माइनस थ्री।
ठीक है, एक समद्विबाहु जो है त्रिभुज के समान कोणों तीसरे का चार गुना है, त्रिभुज के तीनों कोणों का मान ज्ञात करो। बताओ आप कितना होगा इसमें, यहाँ पर कितना मान होगा हमें जल्दी से बताएं कमेंट करके। अगर जो है कुछ इस तरीके का है बीस अस्सी अस्सी तो हमें बताएं, ठीक है। तो बता देते हैं पेपर आपका बहुत अच्छा गया है। कितने लोगों का पेपर अभी तक सही गया है यहाँ पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने कौन-कौन से क्वेश्चन सही किए हैं, या फिर आपको डर लगता है मैथ से तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आपको कोई दिक-, दिक्कत नहीं है, अगर आपके चार से पाँच क्वेश्चन गलत भी होते हैं तो प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।